आज हम फूल गोबी के पराटे बनाने जा रहे हैं जो मैंने कद्दू कसकत के इसको अच्छे से फ्राई किया उसमें मसाली सारे मिला दिये नमक, मेर्च, धनिया और उसमें प्याज, टमाटर जो भी आप चाओ गरम मसाला यह मैंने सुवे नास्ते में बनाए हैं, यह मैं इसको ऐसे भरके, फिर इसको ऐसे बेलन से बेलके और मैं इसको इस तरीके से डाल दोगी, तवे पे तवा मेरा अच्छे से गरम हो गया है उसके बाद मैं तब तक यह दूसरा भी बनाती हूं इसमें यह बहुत आसानी से बन जाते हैं, फटते भी नहीं हैं बहुत अच्छे भी लगते हैं, टेस्टी भी लगते हैं, यह मेरे खर्मेक सभी को बहुत जाद है पसंद है एस्वेंड को भी बच्चों को भी सभी को भी सभी को बहुत पसंद है आई गाइस अगर किसी को मेरी यूटू फामली में जिस जिसको पसंद है वो बता है कि किसको पसंद है और आजाओ और खालो आते हैं वह टेस्टी में बहुत अच्छे लगते हैं कायस इनको बनाना वह बहुत आजान है यालू के परहटों से भी बहुत तक्षी बनते हैं और बहुत जलीदी भी बन जाते हैं में देखिए हमने इसको दिरे दिरे सेख लेती हूं यह देखिए अच्छे से फूल बेर फूल ने लगाए यह देखिए यह देखिए गाइस यह बन के रेडी हो गया है जिस जिसको पसंद हो बन गोवी फूल गोवी जिसके भी पसंद होते हो यह मैंने तो फूल गोवी के बनाए हैं जिसको लाइक पसंद हो भी बहुत है दीकि बहुत टैश्टी होते हैं बहुत हेल्धी होते हैं इस कमेंट में लाइक से सब्सक्राइब अवस्ति करना जिसको लाइक करें यह मेरा पराठा रेडी हो गया है बाय